नमस्कार, जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube प्लेटफॉर्म राजस्थान मौसम में। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में, जिसमें बताएंगे आगामी 24 से लेकर 48 घंटों के दौरान राजस्थान के क्षेत्र में कैसा रहेगा मौसम, किन जिलों में बादलों की आवाजाही में बढ़ोतरी रहेगी, किन जिलों में कैसी रहेगी ठंड, और इसके साथ ही बताएंगे इस वीडियो में आगामी कौन सी तारीख को नया डब्ल्यूडी यानी पश्चिमी विक्षोभ आने वाला है और उसके प्रभाव से राजस्थान के किन जिलों में बारिश होने की संभावनाएं बन रही हैं, तो उनके बारे में भी एकदम सही और सटीक जानकारी दी जाएगी। तो आप सभी किसान भाइयों से निवेदन रहेगा वीडियो को अंत तक देखिएगा। किसान भाइयों, बीती रात को राजस्थान के ज़्यादातर जिलों में तापमान है वो जीरो डिग्री के आसपास में और एक से लेके पाँच छः डिग्री के आसपास में बना रहा और कई सारे जिलों में है पारा जमाव बिंदु के नीचे चला गया, यानी जीरो डिग्री से भी नीचे तापमान चला गया और कई सारे क्षेत्रों में बर्फ़ है वो खेतों में जमी हुई दिखाई दी। तो जैसे कि आपकी स्क्रीन पे भी आप वीडियो देख सकते हैं, ये मेरे ही गांव का वीडियो है। और जब सुबह सुबह हम उठे और खेतों में गए तो खेतों में जो फुहारे की जो पाइप वगैरह है उसके ऊपर भी देख सकते हैं आप किस तरह से ये बर्फ़ जमी हुई है। इस तरह से ये जालोर के चितलवाना तहसील का वीडियो है। और इसी तरह से राजस्थान के जो पश्चिमी भाग, विशेष तौर पे जो जोधपुर संभाग और इसके साथ ही दक्षिणी राजस्थान के उदयपुर संभाग और कुछ जयपुर संभाग के भागों में भी जो तापमान है वो जीरो डिग्री के आसपास में बना रहा। तो आज भी तापमान है उसमें गिरावट देखने को मिलेगी और फिर उसके बाद में अगले 36 घंटों के बाद में तापमान में फिर से बढ़ोतरी देखने को मिलने वाली है। और आगामी अठारह तारीख के आसपास में उत्तर भारत के जो राज्य हैं, हिमालयी राज्य हैं, उसके आसपास में मजबूत एक जो डब्ल्यूडी है वो दस्तक देने वाला है और उसके प्रभाव से इस बार राजस्थान के क्षेत्र में भी बारिश होने की संभावनाएं प्रबल बन रही हैं। राजस्थान के कई सारे जिलों में आगामी 19, 20 और 21 जनवरी के आसपास में बारिश की गतिविधियां देखने को मिलने वाली हैं। उनके बारे में भी आगामी मौसम बुलेटिन में आपको और ज़्यादा विस्तार से बताया जाएगा। अब की बार इस बार जो डब्ल्यूडी आ रहा है वो थोड़ा सा दक्षिणवर्ती होगा, यानी इस तरह से यहाँ से होकर आगे गुजरेगा और इसके प्रभाव से लगभग राजस्थान के समस्त भागों पे बादलों की आवाजाही देखने को मिलेगी और राजस्थान के जो ज़्यादातर क्षेत्र हैं वहाँ पे बादलों की आवाजाही के बीच में मौसम रहेगा। लेकिन राजस्थान के कुछ ज़िले ऐसे होंगे जहाँ पे खंड बारिश की संभावना आगामी 19, 20 और 21 जनवरी के आसपास में बनती हुई दिखाई दे रही है। उनके बारे में भी एकदम सटीक और सही जानकारी आगामी मौसम वीडियो में आपको दी जाएगी। वर्तमान की बात करें तो आगामी 24 घंटों के दौरान राजस्थान के ज़्यादातर क्षेत्रों पे मौसम साफ और शुष्क रहेगा। कुछ जिलों में है धुंध का असर देखने को मिलेगा। सर्दी है वो अपना प्रभाव लगातार दिखाएगी और आगामी चौबीस छत्तीस घंटों के बाद में है वो फिर से थोड़ा सा तापमान में बढ़ोतरी होगी और डब्ल्यूडी का असर भी देखने को मिलने वाला है। तो किसान भाई, इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।